नीले गगन के पार अनंत अंतरिक्ष में मौजूद वो संसार जिसके रहसे इंसानी दिमाग को जण्जोडते रहे हैं जिसकी कहानिया हमारी लोक कथाओं में हैं, हमारी आस्था और कविताओं में हैं लेकिन चांद पर भारत के राजदूद चंद्रियान तीन ने वो कर दिखाया जिसके लिए उसका नाम इतिहास में सुनहरे चमचमाते अक्षरों में दर्च कर दिया जाएगा देखी और समझे कि चंद्रियान ने आखिर ऐसा क्या कर दिया है कि भारत की इस काम्याबी से चीनी चिड़ गए हैं नासा वालों को रश्क हो रहा है और रूस को मलाल हो रहा है चांद पर हमारे चंद्रियान ने एक नहीं एक साथ 14 चमतकार कर दिये हैं गिनते जाएए और चंद्रियान के एक एक करिश्मे और करामात पर गर्व कीजिए चांद ने पहला चमतकार तो 23 अगस्त को ही कर दिया था जब उसने साउथ पोल पर सफल लेंडिंग की थी दूसरा चमतकार 24 अगस्त को किया जब चंद्रियान ने पहली बार चांद की सतय पर चलना शुरू किया तीसरा चमतकार 27 अगस्त को हुआ जब प्रग्यान ने चांद पर तापमान का पता लगाया और चौथा चमतकार 28 अगस्त को 4 मीटर के व्यास के गड़े की खोच कर ली तो 39 अगस्त को चंद्रियान की लोटरी ही लग गई जब उसने एक साथ आठ एलिमेंट्स की खोच कर आठ और चमतकार कर दिये प्रग्यान पर लगे उपकरन लेजर इंड्यूस्ट ब्रेकडाउन स्पेक्ट्रोसकॉपी यानि LIBS ने चांद की सतह पर एल्यूमीनियम, सलफर, आइरन, क्रोमीशियम, ताइटेनियम, मैगनीज, सिलिकॉन और ऑक्सीजन की खोच कर ली ये खुद में इतनी बड़ी खोज है कि पूरी दुनिया में इस खोज से खुशी की लहर दोड़ गई, चांद की सतह पर सलफर का मिलना बेहत दुरलब है वैग्यानिकों का मानना है कि साउथ पोल पर सलफर की मौझूदगी को वाटर आइस की मौझूदगी का संकेत माना जा सकता है अगर चांद पर हाइड्रोजन मिर जाता है तो ये मिशन चंद्रियान की सबसे बड़ी काम्याबी होगी क्यूंकि अगर चांद पर हाइड्रोजन मिला तो हमारे वग्यानिक हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को मिला कर पानी बना सकते हैं साथ ही इस हाइड्रोजन का प्रयोग दूसरे वग्यानिक मिशन के लिए रॉकेट के इंधन की तरह इस्तमाल किया जा सकता है यानि अगर चंद्रियान का ओपरेशन एच सफल रहा तो चांद पर इंसानी बस्ती बसाने का खौब एक कदम और आगे बढ़ जाएगा इसके साथ ही दूसरे ग्रहों तक जाने वाले मिशन के लिए चांद को बेस भी बनाया जा सकता है इससे पहले 28 अगस को चंद्रियान 3 के विक्रम लेंडर में लगे चास्टे ने चंद्रमा के तापमान से जुड़ा पहला उब्जर्वेशन भेजा था इसरों ने ग्राफिक्स के जर्ये बताया था कि चंद्रमा की सते और अलग-अलग गहराई पर तापमान में काफी अंतर है चंद्रमा के साथ पोल की सते पर तापमान करीब 50 डिगरी सेल्सियस है वहीं 80 mm की गहराई में माइनस 10 डिगरी सेल्सियस टेंपरेचर रिकॉर्ड किया गया है अब समझे कि चंद्रमा के साथ पोल की सते के तापमान से पता चलने से हमें क्या फायदा होगा चंद्रमा के साथ पोल को इसलिए भी चुना गया था क्योंकि यहां भविश्य में इंसानों को बसाने की शमता हो सकती है लेकिन चंद्रयान की रिपोर्ट में तो ये साफ ही कर दिया है कि चान के इस थर्मल बिहेवियर के वज़े से चान को बेस वाली कयासों पर पानी फेर दिया गया है बता देगी चांद की सते पर चंद्रियान ने चमतकारों की जड़ी लगा दी है 2 सितंबर को रोवर ने चांद की सते पर 100 मीटर की दूरी तै की और 2 सितंबर को ही चांद पर अपना पहला फेज पूरा कर लिया पूरी दुनिया फिलाज चंद्रियान तीन से आने वाली जानकारियों और चमतकारों पर नजर गड़ाई हुए है